Shivaji Park में होने वाली दशहरा रैली ने Maharashtra का तापमान बढ़ा दिया है। Shivaji Park किसे दिया जाए, इसको लेकर बीएमसी परेशान है। उद्धव और शिंदे गुट पर बीएमसी ने अभी तक कुछ कंफर्म नहीं किया है। खबरों के मुताबिक दोनों गुटों की तरफ से आए आवेदन पर बीएमसी असमंजस में है और फैसला नहीं ले पा रहा है। इस बीच Uddhav thackeray ने अपने तेवर कड़े करते हुए झुकने से इनकार कर दिया है। तो कैसे Uddhav thackeray शिंदे को दे सकते हैं मात, देखते हैं ये रिपोर्ट। कई दशकों से मुंबई के Shivaji Park में शिवसेना की दशहरा रैली होती रही है। इस रैली में सैकड़ों शिवसैनिक Maharashtra के दूसरे इलाकों से मुंबई के Shivaji Park में शिरकत करते हैं और उनका मकसद सिर्फ ठाकरे परिवार के मुखिया और शिवसेना प्रमुख को सुनना होता है। लेकिन इस बार Shivaji Park में होने वाली दशहरा रैली पर शिंदे गुट और उद्धव गुट में खींचतान मची है। इसी को लेकर Uddhav thackeray ने मातोश्री में बैठक बुलाई और दशहरा रैली के लिए भीड़ इकट्ठा करने के लिए कहा है। इस बीच केंद्रीय मंत्री और शिवसेना के पूर्व नेता नारायण राणे ने उद्धव पर हमला बोला। उन्होंने कहा कि हम चले गए तो Uddhav thackeray की शिवसेना को मैदान भी नहीं मिल रहा। असली शिवसेना शिंदे की है, आने वाले दिनों में धनुष बाण भी उन्हें ही मिलेगा। दशहरा रैली को लेकर जैसे जैसे दिन नजदीक आ रहे हैं, मुंबई में बयानों का घमासान तेज हो गया है। शिवसेना प्रमुख Uddhav thackeray लगातार कह रहे हैं कि हर साल की तरह शिवसेना ही Shivaji Park में दशहरा रैली का आयोजन करेगी। दूसरी ओर शिंदे गुट की तरफ से भी बीएमसी के पास दशहरा रैली के लिए आवेदन आया है। शिंदे गुट खुद को असली शिवसैनिक कहकर Shivaji Park पर दशहरा रैली करने का दावा ठोक रहा है। बीएमसी ने अभी तक इस मामले में कोई फैसला नहीं लिया है। 5 अक्टूबर को विजयदशमी के दिन दशहरा रैली के आयोजन पर अभी भी सस्पेंस बरकरार है। दोनों में से कोई भी पीछे हटने को तैयार नहीं है। खबरों के मुताबिक Uddhav thackeray ने मातोश्री पर नेताओं की बैठक बुलाई। इस बैठक में उद्धव ने साफ किया कि उनकी शिवसेना ही Shivaji Park पर दशहरा रैली का आयोजन करेगी। उन्होंने शिंदे गुट को ठग कहकर बुलाया और कहा कि जिन्होंने शिवसेना से बगावत की वो ठग हैं। बैठक में उद्धव ने नेताओं से दशहरा रैली के लिए बड़ी संख्या में कार्यकर्ताओं को बुलाने और भीड़ इकट्ठा करने को कहा है। इस बीच शनिवार को केंद्रीय मंत्री नारायण राणे ने Uddhav thackeray पर हमला बोला है। असली शिवसेना एकनाथ शिंदे की है, आने वाले दिनों में उन्हें ही मैदान भी मिलेगा और धनुष बाण भी मिलेगा, जिसके बाद मामला और ज्यादा तूल पकड़ता नजर आ रहा है। वहीं उद्धव ने भी साफ कर दिया है कि वो झुकने वाले नहीं हैं। ऐसे में देखना होगा कि दशहरा रैली कौन करता है और बीएमसी क्या फैसला लेती है, क्योंकि अभी गेंद बीएमसी के पाले में है। db live की रिपोर्ट।